235 किलोमेटर की रफ्तार से रिमाल तुफान चक्राया है पश्रिम बंगाल के कई लाखों में तेज बारिश हुई है तुफानी आवाओ की बज़े से कई जगा जो पेड़ है वो भी उकड़े है उसकी तस्मीरे हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कई खंटे तक र रिमाल तुफान का लेंड़ फॉन चला है तो ये बड़ी अपडेट आपको दे रहा है पश्रिम बंगाल से आपको बता दे कि एक और जहां उत्तर भारत में भीशन गर्मिस से लोग जूज रहे है वहीं दूसरी ओर बंगाल की खारी से शुरो हुआ रिमाल तुफान देर किलोमेटर की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है और तुफान की गंभिरता को देखते हुए पिया मोधी ने भी सम्मंदित विबागों के साथ समिक्षा बाचकी है और अधिकारियों को हालातों पर नजर बनाने के भी नर्देश दिये हैं तो यह बड़ी जौनकारी पश्रिम मंगाल के कई इलाकों में तेश बारिश हुई है तस्वीरे हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहा है देखें तुफानी हवाओ की वज़ह से कई जो पेड़ है वो भी उखड़े हुए है पश्रिम मंगाल के तटों से जो यह रिमाल तूफार है वो टकराया है दो तस्वीरे आपको टीवी स्क्रीन पर है पहली तस्वीर देखें कैसे जो पेड़ है वो सड़कों पर गिरे हुए नजर आ रहा है दूसरी तस्वीर जहां पर बारिश हो रही है बहांचालकों को भी काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा तो पशिम बगाल के चकरवाद तुफान रिमाल के चकराने की घटना पार केंदरे ग्रिया मंत्राले नजर बनाय हुए है अमिश्रा ने सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म एक्स पर लिखा चकरवाद रिमाल लेंडफॉल को लेकरके संबधित अधिकारियों से बातचीत की है जिन इलाकों में चकरवाद का असर हो सकता है वहाँ एंजियारफ की तैनाति की गई है साथी सची इलाकों से लोगों को स्कुरक्ष तक शेतों में पहुचाया जा रहा है साथी उन्होंने ये भी लिखा मोधी सरकार आपदाओं में नियूनतम जनानी के लक्ष को आफिल करने के लिए प्रतिबद है जो ट्वीट किया गया एग्रमंत्री अमिश्वा के तरफ से वो हम आपको टीवी स्क्रीम पर दिखा रहा है आपको बता दी कि पश्यम बंगाल के सचों से जो रिमाल तूफान है वो देखे चकराया है और उसके बाद से अब कड़े निर्देश अधिकारियों को दे दिये गए है न्टी आरेफ एच्टी आरेफ के टीमें भी तैनात की गई है और आपको हम कुछ तस्वीरे दिखा रहा है जो उस वक्त की है जब रिमाल तूफान का लेंडफॉल पश्यम बंगाल के तटोपस शुरू हुआ था जिसका असर पश्यम बंगाल के कई इलाकों में दिखाई दिया मौसम विबाग के मताबिक इस दोरान करीब 80-100 किलोमीटर की रफ्तार से हवाय चली है और तूफानी बारिश हुई है जिसकी वज़े से कई जगा पेड जो है वो उखड गया है तीन तस्वीर है आपके टीवी स्क्रीन पर है कोलकाता की ये तस्वीर देखे तुफान की दस्तक की तस्वीर है, पुर्वी मिदलिपूर की तस्वीर दिखा रहे हैं, अलिपूर की तस्वीर दिखा रहे हैं, जहां पर तुफान की वज़त से कई जगों पर पेड़ पौधे भी गिर गया है, दियारफ है, दियारफ की तीम आपको नज़र आ रही है, सड पुलिस का दिएस्टर मानेजमेंट का टिंग को आके काम कर रहा है, जल से जल यह जो ट्री जो अप्रूटेड हुआ है, उनको काट के उनको साइट किया जाएगा ताके रस्ता कोल जगा, अभी यह साइकलोन को लेके स्पेशल उनिफाइड कांट्रोल रूम, पुरा रात मोन और चलिए रू करते हैं अगली खबर की ओर, दिली में अगले तीन दिरों तक भीशन, गर्म अहवाओ का सिलसला जारी रहेगा, मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए गर्मी का रेज अलर्ट जारी किया है, मौसम विभाग का अनुमान है कि आज दिली का तापमा और तीन दिगरी दर्च किया क्या था, तो लगतार दिखे गर्मी का सितम जारी है और अगले तीन दिन तक भीशन, गर्मी और भी जादा पड़ेगी, इसलिए आप सभी को सुरक्षित रहने की जरूरत है, जरूरी काम हो तभी घर से बाहर निकलिए तो लगतार मौसब विबाग ने रेड अलर्ट जारी किया है, कई जगों पर और इंज अलर्ट भी जारी कर दिया है, क्योंकि गर्मी का सितम धन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है, और अगले तीन दिन तक और भी जादा भीशन, गर्मी पड़ेगी, आपको बता दे कि लोग ये वज़ा से लोग परिशार हो रहे हैं